जैसा कि आप सभी जानते हैं, वर्षा का सीजन चल रहा है, लेकिन हमने देखा है कि बारिश का कोई एक पर्टिकुलर टाइम होता है। और अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद आपकी गेसिंग पावर बहुत स्ट्रांग हो जाएगी और आप भी अनुमान लगा सकते हो कि कब बारिश हो सकती है और बारिश कब होती है, क्यों होती है और कैसे होती है, इसका संपूर्ण विवरण आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। तो गाइज़, ये बहुत ही आपके लिए इंटरेस्टिंग होने वाला है, चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट के हो, लेकिन आप ये जान पाओगे कि वर्षा कब, क्यों और कैसे होती है। चलो स्टार्ट करते हैं, बिना टाइम ख़राब करें। देखो, तापमान, जब भी टेम्परेचर की बात आएगी, वर्षा और तापमान, ये दो चीज़ें आपको अगर क्लियर हो गई तो आप एक तरह से मौसम विज्ञानी बन जाओगे। तो आप, मैं आपको मौसम विज्ञानी बनाने जा रहा हूँ, ये मान के आप चलो। एक चीज़ याद रखो आप कि तापमान, किस चीज़ की बात कर रहा हूँ मैं, तापमान। तापमान समानुपाती मैं आपको ले रहा हूँ, एक शब्द ले रहा हूँ आर्द्रता, जिसको ह्यूमिडिटी कहते हैं, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी। जैसे तापमान ग्रो करता है, जैसे जैसे तापमान बढ़ेगा, वायुमंडल में आर्द्रता की मात्रा बढ़ती है। आर्द्रता बोले तो नमी, और जैसे ही नमी बढ़ेगी तो मतलब नमी का मतलब है कि एक बार में जल का वाष्प रूप, और जल का वाष्प रूप जैसे वायुमंडल में जाएगा और जैसे ऊंचाई बढ़ती है, तापमान आपको पता है 165 मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस तापमान कम होता है। और जैसे जैसे तापमान कम होगा तो ये जो नमी है आपकी, ये आर्द्रता है, ये धीरे धीरे क्या होगा, इसका संघनन होगा। क्या होगा, इसका संघनन होगा। और इस संघनन के कारण क्या होती है, एक वायु में एक पॉइंट आता है जिसको कहते हैं संतृप्त, एक अवस्था आएगी संतृप्त अवस्था, और उस अवस्था में जाकर फिर क्या होगा, बादल बनते हैं। तो अब ये पूरा प्रोसेस जानते हैं और कैसे बादल बनेंगे, कैसे आर्द्रता को जो हंड्रेड परसेंट होती है एक सापेक्ष आर्द्रता, तब बरसात स्टार्ट होती है। ये सारे के सारे एस्पेक्ट इसके अपन इसमें समझने की कोशिश करते हैं। तो कुछ चीज़ें इसमें टेक्निकल आएगी, लेकिन आप समझने की कोशिश करना। अब मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहला टॉपिक है आर्द्रता। आर्द्रता जैसा कि अभी पूर्व में मैंने बताया कि ये जल का कौन सा रूप है, वाष्प रूप है। तापमान जितना अधिक ज़्यादा होगा वायुमंडल में जल की जलवाष्प उतनी अधिक होगी, तापमान कम तो जलवाष्प कम। अब एक चीज़ आपको यहाँ तक समझ में आ गई होगी कि ज़्यादा तापमान होगा तो जलवाष्प होगा तो बादल बनेंगे, वर्षा होगी। तापमान कम है, जलवाष्प वायुमंडल में नहीं जाएगी, बादल नहीं बनेंगे, वर्षा नहीं। यही कारण है कि गर्मियों में अधिक वर्षा होती है और सर्दियों में वर्षा कम होती है। ठीक है, सर्दियों में जो वर्षा होती है उसके टेक्निकल अलग है कि वो चक्रवाती वर्षा है, वो क्यों होती है।
तो अब हमारे सामने बात आ गई इस चीज़ को समझने की वर्षा। तो इसके लिए हमें आर्द्रता पड़े। आर्द्रता के लिए मैंने सेपरेट अलग से वीडियो बना रखा है, मैं यहाँ से आपको बता देता हूँ आर्द्रता कितने प्रकार की होती है। एक होती है निरपेक्ष आर्द्रता, दूसरी होती है विशिष्ट आर्द्रता और तीसरी होती है सापेक्षित आर्द्रता। मौसम विज्ञानी इनमें से सापेक्षित आधार के सापेक्षित आर्द्रता के आधार पर वर्षा का पूर्वानुमान लगाते हैं। अब आपको ये समझना जरूरी है कि सापेक्षित आर्द्रता से मौसम विज्ञानी किस प्रकार से वर्षा का आकलन लगाते हैं और इस ये संभावना जाहिर करते हैं कि आने वाले चौबीस घंटों में भारी वर्षा है, बरसात ज़्यादा आने वाली है या सूखा रहेगा, जो भी संभावना आपकी है वो इससे निकलती है। अब हम आपको ये बताना चाहेंगे निरपेक्ष आर्द्रता और सापेक्षित आर्द्रता आपको ध्यान रखना है। अब आ जाओ आगे, ज़्यादा टाइम खराब नहीं करेंगे, आपकी जल्दी से बारिश कराएंगे क्योंकि वैसे भी उमस का माहौल है। अब आपकी इसमें उमस मिटा देंगे और उमस मिटाने का दो तरीका होते हैं आपके सामने। और आप जब कूलर चलाओगे तब भी आपको इस चीज़ के फील होगा कि वास्तव में क्या चीज़ें हो रही है। देखो, सापेक्षित आर्द्रता, सापेक्षित आर्द्रता निरपेक्ष आर्द्रता और आर्द्रता धारण करने की क्षमता का प्रतिशत में अनुपात है। किसमें अनुपात है? प्रतिशत में अनुपात है। अब मैं आपको एक शॉर्ट में, निरपेक्ष आर्द्रता क्या है? निरपेक्ष आर्द्रता है वायुमंडल में कोई निश्चित तापमान होता है, उसमें वायुमंडल के निश्चित तापमान पर उपस्थित जलवाष्प की आर्द्रता, कोई भी टेम्परेचर जितनी है उतनी, एब्सोल्यूट इसको कहते हैं। जैसे हम फॉर एग्जांपल मानते हैं 35 डिग्री सेल्सियस तापमान अभी हमारे यहाँ पर है और इस समय वायुमंडल में 50 ग्राम क्या है, जलवाष्प है। तो इस जलवाष्प को क्या कहेंगे हम, निर-, निरपेक्ष आर्द्रता। लेकिन 35 डिग्री सेल्सियस तापमान पे वायुमंडल 100 ग्राम जलवाष्प धारण कर सकती है, इतनी उसकी कैपेसिटी है, तो इसको कहते हैं वायु की आर्द्रता धारण करने की क्षमता। ठीक है, अब आपके पास आ जाओ। अभी अगर हम सापेक्ष आर्द्रता निकालें किस पे, 35 डिग्री सेल्सियस पे, तो कितना आएगा, पचास बटे सौ इंटू सौ, सौ से सौ कट गए, मतलब फिफ्टी परसेंट अभी क्या है हमारे पास वायुमंडल में सापेक्षित आर्द्रता है। लेकिन हमें ब-, हमें क्या चाहिए, हम तो ये समझना चाह रहे हैं ना भाई कि बारिश कैसे हो, बारिश कब होगी, ये बात समझाओ ना सर। तो हम समझाना चाह रहे हैं टाइम वेस्ट। जब हमारा ये सापेक्षित आर्द्रता हंड्रेड परसेंट हो जाएगी, इसका जो रिजल्ट आएगा, जो इसको हम आंसर आएगा वो हंड्रेड परसेंट होगा, तो ही तो वर्षा होगी। तो अब इसको हंड्रेड परसेंट कैसे करें, तो अब आपको हंड्रेड परसेंट करना है। तो इस हंड्रेड परसेंट करने का कारण आपको हम बताते हैं किस प्रकार से इसको हंड्रेड परसेंट हम करते हैं। देखिए अभी टेम्परेचर कितना है हमारे पास, अभी हमारा टेम्परेचर 35 डिग्री है। तो इसमें दो तरीके से, कितने तरीके बताए मैंने, दो तरीके, और इन दो तरीकों से हम क्या कर सकते हैं, सापेक्षित आर्द्रता को 100% कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप इस चीज़ को ध्यान रखना। कई बार क्वेश्चन बन सकता है कि सापेक्षित आर्द्रता 100% कब होगी या सापेक्षित आर्द्रता को संतृप्त करने के लिए जो क्या प्रोसेस है वो बताइए। तो दो ही तरीके, इसके अलावा कोई दूसरा तरीका नहीं ज़्यादा, तीसरा तरीका नहीं है, दो तरीके। और आपको मैं एग्जाम्पल दूंगा जो आपके आसपास घटनाएं घटित हो रही है। अब देखिए इसमें क्या होगा, या तो हम क्या करें, क्योंकि अभी हमें पता है कि इस टेम्परेचर में 100 डिग्री इसकी धारण करने की क्षमता है, या तो निरपेक्ष आर्द्रता को बढ़ाकर हम क्या कर दें, 100 कर दें। जैसे 100 करेंगे तो 100 बटे में 100 इंटू 100 मतलब 100% हो गया काम अपना। या फिर दूसरा ऑप्शन क्या है, हम इसको घटाकर कम कर दें, इसको 50 कर दें, तो 50 ऑलरेडी है, 50 ये, दो तरीके। अब इसको कम करना है तो इस टेम्परेचर को कम करना पड़ेगा, क्योंकि तापमान तो क्या है, तापमान हम कह सकते हैं तापमान और आर्द्रता धारण करने की क्षमता, क्षमता में क्या है, समानुपाती संबंध है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो हमारे सामने दो ऑप्शन आ गए, या तो हम क्या करें, निरपेक्ष आर्द्रता को बढ़ा दें, या हम क्या करें, आर्द्रता धारण करने की क्षमता को घटा दें। इन दो तरीकों से ही क्या होगा, सापेक्षित आर्द्रता 100% होगी। और अब आपको मैं इसको घटा के बढ़ा रहा हूँ और इसकी एग्जाम्पल भी आपको मैं दूंगा। देखिए पहला करते हैं हम, पहली चीज़ हमारे पास है कि हम करते हैं सापेक्ष आर्द्रता को 100%। तो इसमें क्या करते हैं, निरपेक्ष आर्द्रता। आपने सुना होगा कि जंगल वन वर्षा करने में सहायक होते हैं, और बड़े बुजुर्ग ये भी कहते हैं कि पानी को देखकर पानी आता है, ठीक वैसे ही जैसे पैसे से पैसा आता है। तो आप इस चीज़ को एक समझें कि जैसे ये कोई हवा है और इसमें अभी जो आर्द्रता है वो है 50 ग्राम, टेम्परेचर हमने कोई चेंज नहीं कर रहे, निश्चित तापमान। लेकिन जैसे आप सोचो यहाँ पर दो कंडीशन है, जल है तो ये जल यहाँ से वाष्प होगा, या फिर यहाँ पर जंगल है और जंगल से भी वाष्पोत्सर्जन होता है। जैसे ही ये हवा इधर आएगी जो कि क्या है, असंतृप्त, क्योंकि अभी इसमें जितनी इसमें आर्द्रता धारण करने की क्षमता तो है 35 डिग्री पे, तो असंतृप्त तो है। जैसे ही ये हवा आएगी तो यहाँ से नमी को लेगी, यहाँ से नमी के लेने के बाद इसकी जो नमी है वो बढ़कर यहाँ से जो अभी कितनी है 50 है, वो 100 ग्राम हो जाएगी। अब जैसे ही 100 ग्राम हुई तो निरपेक्ष आर्द्रता और सापेक्ष आर्द्रता दोनों क्या हो गई भैया, समान हो गई, मतलब सापेक्षित आर्द्रता 100%। एक अगर मान लो जलाशय नहीं हो और यही वायु राशि किसी वन क्षेत्र से जा रही है तो यहाँ पर भी जलवाष्प है, तो यहाँ से धारण करने की क्या कर दी, अपनी जो असंतृप्त अवस्था है उसको संतृप्त कर देगी और ये भी हंड्रेड हो सकती है। तो हमारे पास क्या हो गया, तो आंसर हमारा हंड्रेड आएगा, क्योंकि ये हंड्रेड निरपेक्ष आर्द्रता बढ़ने से सापेक्षित और आर्द्रता धारण करने की क्षमता दोनों समान हो जाती है, तो सापेक्षित आर्द्रता हंड्रेड परसेंट होगी। तो एक इसमें स्टेटमेंट हो सकता है कि निरपेक्ष आर्द्रता और आर्द्रता धारण करने की क्षमता जब समान होती है तब सापेक्षित आर्द्रता हंड्रेड परसेंट होती है। बिल्कुल सही कथन है, इसमें कोई डाउट नहीं। अब आ जाओ दूसरा कथन देखते हैं, देखते हैं अपन। दूसरा है कि हम क्या करेंगे, इसकी आर्द्रता धारण करने की क्षमता को कम कर दें। जो भी पचास है इसको क्या कर देते हैं, जो अभी सौ है इसकी घटा के, तो इसके लिए क्या करेंगे हम इस टेम्परेचर को क्या कर देते हैं कम, मान लो पच्चीस डिग्री सेल्सियस तापमान कम करेंगे। जैसे तापमान कम होगा आर्द्रता धारण करने की क्षमता भी क्या हो जाएगी कम, तो ये पचास ग्राम आर्द्रता धारण करने की क्षमता अब कम होगी, तो आप पचास, तो ये पहले से ऑलरेडी पचास, ये पचास बटे पचास, पचास से पचास काट दो, बच गया हंड्रेड परसेंट इसकी सापेक्षित आर्द्रता हो गई। दो तरीके से। अब आप देखिए, मैंने पहला कह दिया वर्षा कराने में जंगल और जलाशय कैसे सहायक है, आप बिल्कुल आंसर दे सकते हो, क्योंकि उससे क्या होती है, निरपेक्ष आर्द्रता बढ़ती है। टेम्परेचर कम होने से क्या होता है, आर्द्रता धारण करने की क्षमता घटती है। तो अब आप इसको देखिए कि सुबह सुबह बारिश स्टार्ट होती है, क्यों सुबह क्यों होती है, क्योंकि उसमें तापमान घटता है, तापमान कम रहता है, और जैसे तापमान कम होगा आर्द्रता धारण करने की क्षमता क्या रहती है, कम होती है, और आर्द्रता धारण करने की क्षमता जैसे ही कम होगी तो आप आंसर दे सकते हो कि नहीं दे सकते हो, क्या होगा, वायु जो वायु है वो हमारी क्या हो जाएगी, साप, ये सापेक्ष आर्द्रता हमारी क्या हो जाएगी हंड्रेड परसेंट, मतलब वायु संतृप्त हो गई है, झमाझम बारिश सुबह स्टार्ट होती है। कई बार स्कूल जाते हैं हम, स्कूल जाते के टाइम बारिश कई बार देखी होगी, क्यों तापमान कम होता है, सुबह सुबह उठते हैं तो बरसात नहीं, लेकिन जैसे पाँच साढ़े पाँच बजे बरसात स्टार्ट हो जाती है, बोले अरे हम स्कूल जाते हैं क्यों, तभी क्यों होती है, बाकी एक कारण ही है। दूसरा कारण इसका ये, आपने ये भी नोट किया कि दोपहर बाद में बारिश स्टार्ट होती है। दोपहर बाद क्यों होती है कि दोपहर बाद ये गर्मी होती है तो जलवाष्प में से, जलाशय उनमें से पानी वाष्प बनता है, और पानी वाष्प बनते बनते क्या हो जाएगा कि इसकी आर्द्रता जो निरपेक्ष आर्द्रता है वो वापस बढ़ेगी। उससे क्या होगी, निरपेक्ष आर्द्रता थी वायुमंडल में नमी की मात्रा की आपूर्ति हो रही है, नमी खूब बढ़ रही है, और जैसे जैसे खूब बढ़ेगी, चाहे जलाशय से बढ़ो चाहे कैसे बढ़ो, तो ये जब हंड्रेड परसेंट होगी, ये सॉरी इसकी जो इसकी धारण क्षमता और इसकी क्षमता जब बराबर हो जाएगी तो बरसात होती है। तो ये आपकी चीज़ होगी। और जैसे जैसे आपने सुबह देखा होगा, सुबह बारिश प्रारंभ हो गई, एक इसको समझाता हूँ मैं, जैसे सुबह बारिश प्रारंभ होती है तो क्या कंडीशन होती है, सुबह अर्ली मॉर्निंग हम देते हैं यहाँ पर छः बजे बारिश प्रारंभ हो गई, बरसात हो रही है। दस बजे बाद देखेंगे धीरे धीरे बादल साफ, बा, बादल गायब हो जाते हैं। क्यों होते हैं? अब बादल गायब क्यों होंगे? एक तो यहाँ की जलवाष्प नीचे आ गई पूरी पूरी, फिर टेम्परेचर बढ़ रहा है, इस समय टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो एक तो निरपेक्ष आर्द्रता कम हो गई, दूसरी टेम्परेचर बढ़ना बढ़ने लग गया, टेम्परेचर बढ़ने से आर्द्रता धारण करने की क्षमता भी बढ़ेगी। अब आर्द्रता धारण करने की क्षमता जब बढ़ जाएगी तो फिर सापेक्ष आर्द्रता हंड्रेड परसेंट नहीं आ सकती, और हंड्रेड परसेंट नहीं होगी तो बरसात नहीं होगी। तो ये पूरा हमारा जो कंसेप्ट है वो पूरा सापेक्षित आर्द्रता पे डिपेंड है, और इसी के आधार पर भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान हो चाहे अंतर्राष्ट्रीय कोई भी संस्थान हो अपनी भविष्यवाणी करती है। आपको अगर ये कंसेप्ट अच्छा लगा, मैं ये नहीं कह रहा अच्छा नहीं लगा, अच्छा लगा तो मैं आप लाइक करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि अब मैं कुछ समय बाद फर्स्ट ग्रेड की जो डेट आ रही है अक्टूबर माह में है, तो मैं पहले प्रैक्टिकल स्टार्ट करना चाहता हूँ, क्योंकि प्रैक्टिकल कमजोरी है, कमजोरी ऐसे आपको एग्ज़ाम पास करवाएगा। साथ ही साथ जब आप स्कूल लेक्चर बन जाएंगे तो आपको बच्चों को प्रैक्टिकल पढ़ाने में दिक्कत ना हो, इसलिए मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल की तरह ही पढ़ाऊंगा ताकि आपके Concept clear हो, और जब आप बच्चों को पढ़ाओगे तो वहाँ पर भी आप बच्चे आपको सम्मान की दृष्टि से देखें कि वास्तव में RPSC क्वालिफाई करके आए हैं। तो इस प्रकार ये है पूरा, और इसको करें, ठीक है। Thank you.